सरपंचों का शक्ति प्रदर्शन, टकराव के आसार, ई टेंडरिंग का विरोध, पंचायत मंत्री के साथ बेनतीजा रही बैठक के बाद मुखर हुए सरपंच एसोसिएशन। पंचायतों में दो लाख रुपए से अधिक के कार्य ई टेंड ई टेंडरिंग से कराने का विरोध कर रहे सरपंच बुधवार को पंचकूला में शक्ति प्रदर्शन करेंगे। पंचायत मंत्री देवेंद्र बबली के साथ बैठक बेनतीजा रहने के बाद मुखर हुई सरपंच एसोसिएशन ने चंडीगढ़ में मुख्यमंत्री निवास के घेराव का ऐलान कर दिया। गांव देहात बचाओ बचाओ आंदोलन के तहत प्रदेश भर में सरपंच पंचकूला में एकत्र होंगे और चंडीगढ़ पर मैं पैदल मार्च करेंगे। इससे टकराव के आसार बन गए हैं। पंचायत पंचायती राज संस्थाओं में ई टेंडरिंग लागू किए जाने के बाद यह पहला मौका जब सरपंच एसोसिएशन द्वारा प्रदेश स्तर पर शक्ति प्रदर्शन किया जाएगा। ई टेंडरिंग प्रणाली नहीं में कोई किसी तरह का बदलाव नहीं होगा, ये मनोहर लाल सीएम ने कहा है। विरोध कर रहे सरपंचों को मुख्यमंत्री ने साफ कर दिया है कि भ्रष्टाचार से निपटने के लिए यह जरूरी है। ऐसे में ई टेंडर प्रणाली में किसी तरह का बदलाव नहीं किया जाएगा। जो नई व्यवस्था शुरू की गई है वह लागू रहेगी। दो लाख रुपए से अधिक के विकास कार्यों में सरकार ई टेंडर को सफलता से लागू कर रही है। जो भी शिकायतें आएंगी या दिक्कतें आएंगी उन्हें दूर किया जाएगा।